वाकिफ कहां ज़माना हमारी उड़ान से, और वे और थे जो हार गए आसमान से। मैं आपका मित्र, मैं आपका साथी, मैं आपका सहपाठी हिमांशु सूर्यकांत त्रिपाठी आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूं पुनः अपनी विशेष कक्षा में। ये कक्षा आधारित है पिछले यानी 2023 के जो करंट अफेयर रहे हैं, मंथली करंट अफेयर, उस पर आधारित है, जिसकी श्रृंखला में दो तीन तीन वीडियो आपको पुराने मिल चुके होंगे। चौथे पर हम लोग काम कर रहे हैं और ये चौथा वीडियो आपका विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर है। पिछले में आप देखा होगा दो वीडियो में सार संग्रह रहे अक्टूबर अक्टूबर लास्ट लेकर नवंबर माह तक के। दूसरे में, तीसरे वाले वीडियो में आपने देखा राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और आर्थिकी घटनाक्रम का था। अब ये वाला विज्ञान और प्रौद्योगिकी का, यानी नवंबर माह में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में क्या महत्वपूर्ण कार्य हुए हैं राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, ये सब हम लोग चर्चा करने का काम करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना समय बर्बाद किए। लेकिन अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आशा है आपको वीडियो बहुत अच्छी लगने वाली है, तो खूब धैर्यता के साथ बैठिएगा, कुछ नोट करने की भी आवश्यकता नहीं है, आप एक सरसरी निगाह से खाली सारा पढ़ते चले जाइए मेरे साथ। चलिए पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला लिखा हुआ है, एक मालवाहक जहाज है। यहां देखिए पहला प्रश्न लिखा हुआ है एक मालवाहक के विषय में, यानी ये मालवाहक जहाज एक है, इसका नाम क्या है, गैलेक्सी रीडर। अभी इसका क्या हुआ है, अपहरण, यानी मालवाहक जहाज है जिसका नाम है गैलेक्सी रीडर, इसका अपहरण हुआ है। पहला आप देखिएगा इसके विषय में जानने वाली बात, तो किसने सूचना दी, तो इजराइल सेना ने जारी किया। अच्छा, कि तुर्की से कहां आ रहा था, भारत आ रहे मालवाहक जहाज जिसका नाम है गैलेक्सी लीडर, इसका क्या हुआ है, दक्षिण लाल सागर में यमन के हूती विद्रोहियों द्वारा अपहरण कर दिया गया है और चालक दल को बंदी बना दिया गया। ये मैंने आपको पहले भी बताया था हूती विद्रोहियों के विषय में, पिछले वीडियो में करंट में मैंने आपको डेली करंट वाले में बताया था, और आज फिर आप पढ़ रहे हैं हूती विद्रोहियों के विषय में जो यमन से संबंधित हैं। अब जानिएगा कि मालवाहक जहाज जिसका नाम है गैलेक्सी लीडर, इसको किसने अपहरण कर लिया, तो हूती विद्रोहियों ने। कहां से अपहरण किया गया, तो लाल सागर के पास से, दक्षिणी लाल सागर में जहां हूती विद्रोही बहुत सक्रिय हैं, ये वहां से। और ये कहां से आ रहा था मालवाहक जहाज, तो तुर्की से आ रहा था, भारत आ रहा था, ठीक बात है ना। और किसने सूचना दी, तो ये इजराइल ने सूचना दी है। इतनी बात आपको ध्यान में आई। अगले प्रश्न पे आते हैं, बहुत डीप में आप इसे पढ़ेंगे नहीं, यहां देखिए, बाकी आप पढ़िएगा मौका देख के। दूसरे पे आते हैं, तो दूसरा लिखा हुआ है M I G, M I G लिखा हुआ है, ये एक सेकेंड लिखा हुआ है M I G twenty one Bison लड़ाकू विमान रिटायर। अब देखिए ये लड़ाकू विमान था M I G twenty one के नाम का, बाइसन लड़ाकू था। अब ये कहाँ का था, तो ये आप देखेंगे उत्तर लाई वायुसेना स्टेशन बाड़मेर राजस्थान में आखिरी उड़ान इसने भरी थी। अब ये है कहाँ का, तो ये भारत का, यानी भारतीय वायुसेना का एक प्रकार का लड़ाकू विमान था, जिसको अभी क्या किया गया, इसको रिटायर कर दिया गया है। ठीक बात है ना, इसको जानते रहिएगा आप लोग <clears throat> खूब बढ़िया तरीके से। ठीक बात है, मिग 21 याद होगा आपको, मिग 21 के विषय में यहाँ देखिए air marshal V R Chaudhari यानी विवेक राम चौधरी जो है, इनकी सूचना के अनुसार 2024 तक सभी मिग 21 को सेवा समाप्त कर दी। मिग 21 आपको याद होगा, पुराने अक्सर दुर्घटनाग्रस्त हो जाता था ये वाला मिग 21, है ना, दुर्घटनाग्रस्त होते रहते थे। तो आपको याद करना है मिग 21 को जो अभी हाल में रिटायर कर दिया गया है। ठीक बात है ना, अगले पे आते हैं। अगला लिखा हुआ दुर्लभ धातु, ये इसका नाम है टेंटलम, यानी एक टेंटलम नाम की धातु है, सार संग्रह में आपने पढ़ा था। इसको कहाँ खोजा गया, किसके द्वारा, तो इसको आईआईटी रोपड़ के द्वारा खोजा गया है। तो कहाँ पर, तो पंजाब के, पंजाब में सतलज नदी के रेत में इसको खोजा गया है। ठीक बात है ना, याद करे रहिएगा। इसका परमाणु क्रमांक क्या है, 73 होता है। याद करे रहिएगा, ये कठोर भारी धातु है। अब देखिए आपके लिए जो वनडे एग्जाम वाले हैं इनके लिए केवल इतना जरूरी हो गया कि दुर्लभ धातु टेंटलम जो है इसको किस आईआईटी के द्वारा, तो आईआईटी रोपड़ के द्वारा, कहां पर, तो पंजाब में सतलज नदी के रेत में पाया गया। इसका परमाणु क्रमांक अगर आपसे कह दे तो इसका परमाणु क्रमांक 73 है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, बिना समय बर्बाद करें। अगला लिखा हुआ है मिनट मैच, मिनट मैन, मैंने आपको सार संग्राम पढ़ाया है। मिनट मैन जो है आपका 3 मिसाइल जो है, ये आप कहेंगे तो ये अमेरिका के विषय में, यानी अमेरिकी वायुसेना ने एक अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल, यानी आप कहेंगे एक बार में दूसरी महाद्वीपों में भी ये आपकी मिसाइल जा सकती है। एक क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए, हाल ही में मिनट मैन 3 मिसाइल का परीक्षण किया गया, ये किस देश से संबंधित है, किस देश की वायुसेना से, तो आप याद कर रहिएगा अमेरिका की वायुसेना से। बहुत रटने की आवश्यकता नहीं। दूसरा ये है किस कंपनी के द्वारा, तो बोइंग कंपनी है, ये अमेरिका की, संयुक्त राज्य अमेरिका की कंपनी है, उसी के द्वारा ये बनाई गई है। ठीक बात है ना। अगले पे आते हैं। अगला लिखा हल्का लड़ाकू हेलीकॉप्टर। भारत में आप देखे होंगे, सार संग्राम मैंने बताया, लड़ाकू विमान आपका एक प्रकार का लड़ाकू हेलीकॉप्टर जो है भारत में <clears throat> परीक्षण किया गया, और ये आपका क्या है, यहाँ इसका नाम रखा गया है प्रचंड। यहाँ याद करे रहिएगा किसके द्वारा, तो भारतीय सेना के द्वारा। नाम है इसका प्रचंड। ये क्या करेगा, 70 मिलीमीटर रॉकेट और 20 मिलीमीटर बुर्ज गन की फायरिंग का दिन और रात दोनों स्थितियों में सफल परीक्षण कर सकता है। याद करे रहिएगा इसको बनाया किसने है, इसको एच एल के द्वारा, एच ए एल के द्वारा निर्मित किया गया है, यानी इसका नाम है एच ए एल। और इसका करंट जो है सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ कि ये प्रचंड भारत का पहला हल्का स्वदेशी बहुउद्देशीय लड़ाकू हेलीकॉप्टर है। आप सब जानते रहिएगा, वही सारे क्वेश्चन को मैं बार-बार आपको अलग-अलग तरीके से रिवाइज कराता रहूंगा, सार संग्रह के रूप में, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम के रूप में, विज्ञान प्रौद्योगिकी नियुक्तियां, इन सब में कराता रहूंगा, तो आपको ये सब चीजें आपको रट जाने वाली हैं। अगले पे आते हैं भाई। अगला लिखा हुआ है नासा का। नासा ने एक मिशन लॉन्च किया था कुछ दिन पहले, आपने देखा था, मैंने बताया था सार संग्रह में, इन्फ्यूज मिशन। ये मिशन किसके द्वारा, नासा के द्वारा। ये करेगा क्या, ये करेगा आपका, यहां पर लिखा हुआ है आपका, लिखा है इसको न्यू मैक्सिको में व्हाइट सैंड मिसाइल रेंज से इसको लॉन्च किया गया है इन्फ्यूज मिशन को। ये करेगा क्या, ये सुपरनोवा अवशेष सिग्नस लूप का अध्ययन करेगा। ठीक बात है ना। ये सिग्नस लूप के विषय में भी लिखा है। ये है क्या, ये तारे का अवशेष होता है जो कभी सूर्य से भी बीस गुना अधिक बड़ा, बाद में अपने गुरुत्वाकर्षण के कारण सुपरनोवा में बदल गया। ठीक बात है ना? तो आप सिग्नस लूप के विषय में भी जान गए, आप मिशन का नाम इन्फ्यूज जान गए, लॉन्च करने वाला नासा को भी जान गए, जो अमेरिका के विषय में, अमेरिका अमेरिका की रक्षा एजेंसी है जिसका नाम है नासा। ठीक बात है ना? अगले पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है, ये लिखा है मैबेला वैक्सीन। अब देखिए मैंने आपको सार संग्रह में कल भी बताया था आपको, मैबेला वैक्सीन जो है आपकी, ये मैबेला वैक्सीन आप देखेंगे तो ये भारत के द्वारा बनाई गई। भारत के प्रतिरक्षा विज्ञानियों ने खसरा और रुबेला बीमारियों से बचाने के लिए वैक्सीन तैयार की और इसका नाम क्या रखा, मैबेला। याद करे रहिएगा, ठीक बात है ना। और बहुत सारी बातें जो लिखी हुई हैं इसे खुद पढ़ लीजिएगा आप लोग। आगे हम आते हैं। अगला लिखा हुआ है प्रोजेक्ट पंद्रह बी, यानी प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी जो है, प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी जो है इसके विषय में लिखा है, इसका अंतिम युद्धपोत जो तैयार हुआ इसका नाम रखा गया सूरत। क्या नाम रखा गया? सूरत। पूछ सकता है आपसे, प्रोजेक्ट पंद्रह बी के तहत तैयार होने वाला अंतिम युद्धपोत क्या है, तो उसका नाम है सूरत। ठीक बात है ना। अब ये किसके द्वारा लॉन्च किया, कार्यक्रम चलाया गया था प्रोजेक्ट पंद्रह बी, तो भारतीय नौसेना के द्वारा। ठीक बात है ना। लास्ट वाले का नाम क्या रखा गया? सूरत। कौन शहर में लॉन्च किया गया? गुजरात में, यानी गुजरात के सूरत में लॉन्च किया गया। याद है आपको? यहां देखिए इसका निर्माण पूछ रहा है, इसका निर्माण किसके द्वारा, तो मझगांव डाक शिप बिल्डर्स मुंबई के द्वारा तैयार किया गया। ठीक बात है ना। इतना अगर आपको ध्यान में आए तो इसको स्टार बनाए रहिएगा आप भी, जैसे मैंने बनाया है वैसे आप भी बना लीजिएगा ताकि आपको ये याद रहे। नीचे आते हैं, नीचे लिखा है प्रोजेक्ट पंद्रह बी के तहत कुछ और बने हुए हैं जो जहाज, तीन डिस्ट्रॉयर जहाज पहले ही लॉन्च किए जा चुके हैं। एक का नाम क्या है? विशाखापत्तनम, आईएनएस विशाखापत्तनम, दूसरा है आईएनएस मार्मागोआ और तीसरा है आपका इम्फाल। यानी ये तीन ठो आपके जहाज पहले ही लॉन्च किए जा चुके थे और चौथा सूरत। अब रट लीजिए आप लोग कि आप कहेंगे सबसे पहला विशाखापट्टनम आया था, दूसरा मार्मागोवा और तीसरा इम्फाल। अब चौथा क्या हुआ है? चौथा आपका है, इसका नाम है सूरत। ठीक बात है ना। और ये सब तैयार हो रहे हैं युद्धपोत किसके तहत, तो प्रोजेक्ट पंद्रह बी के तहत। और प्रोजेक्ट पंद्रह बी आप जानेंगे किसने लॉन्च किया, तो भारतीय नौसेना ने। ठीक बात है ना। इस जहाज को बनाया किसके द्वारा गया है, तो इसको बनाया गया मझगांव डाक शिप बिल्डर जो आपका मुंबई में स्थित है। जहाजों को बनाने की एक प्रकार की ये एक प्रकार की कंपनी है। अगले पे आते हैं एस चार सौ मिसाइल, ये खूब रटे हैं आप लोग। एस चार सौ मिसाइल, एस चार सौ मिसाइल लिखा है, सिस्टम का नाम बदल करे, जैसे डिफेंस सिस्टम का नाम बदल के अब क्या रख दिया गया, सुदर्शन। ठीक बात है ना। अभी आगे पढ़ेंगे इसके विषय में। भारतीय वायुसेना का नाम जानिएगा। अब किससे मिला था, रूस से मिला था ये एयर डिफेंस सिस्टम जिसका नाम था एस चार सौ। इसका नाम चूंकि भारत ने रूस से लिया तो इसका नाम बदल दिया। एस चार सौ हम कहाँ रखें, हम अपने हिसाब से नाम रखेंगे, तो हमने अपना आपको नाम रख दिया इसका सुदर्शन। ठीक बात है ना। अब लिखा है इसके लिए भारत को पैंतीस हजार करोड़ रुपए का समझौता हुआ था। किसके बीच में, भारत और रूस के बीच में। किसके लिए, एस चार सौ, जिसका नाम क्या रख दिया गया, सुदर्शन रख दिया। खूब बढ़िया, याद आ गया आपको। चलिए आगे लिखा हुआ है अभी तक भारत में क्या रहा है, भारत को तीन एस चार सौ air defence system missile system जो है इसकी आपूर्ति हो चुकी है। बाकी के बचे कितने हैं, दो, इसको 2024 में, यानी आप कहेंगे पहला नाम एस चार सौ का करार कौन से देश के साथ हुआ है, तो भारत का रूस के साथ हुआ, पहला प्रश्न। दूसरा, एस चार सौ है क्या, तो एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम है। तीसरा, आपसे पूछे ये कि बताइए इसका नाम क्या रख दिया गया, तो इसका नाम सुदर्शन रख दिया गया। और पूछे इसको कितने रुपए में खरीदा गया रूस के द्वारा, तो आप कहेंगे इस सिस्टम के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए में समझौता हुआ था। अच्छा, चौथी पांचवी बात कि कुल कितना, आप कहेंगे कुल कितने एस चार सौ मंगाने थे भारत रूस से, तो आप कह दीजिए सर तीन और दो पाँच, यानी तीन ठो आ चुके हैं अब तक और दो दो हज़ार चौबीस में आ जाएंगे। क्या आएंगे, एस चार सौ नहीं, नाम कहिएगा कि जो भारत में आएगा उसका नाम रख दिया जाएगा सुदर्शन। ठीक बात है, चलिए अगले बात है। अगला प्रश्न लिखा हुआ है शॉर्ट रेंज। अब देखिए शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल याद करे रहिएगा, ये शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल इसका नाम क्या है, प्रलय। ठीक बात है ना। अब प्रलय के विषय में पहली नाम, इसकी लॉन्चिंग कहाँ से हुई, तो आप कहिएगा ओडिशा में अब्दुल कलाम द्वीप जो है, इसी द्वीप से इसका लॉन्च किया गया। इसका नाम क्या है, प्रलय। याद करे रहिएगा। सबसे प्रश्न यही पूछता है कि कहाँ से लॉन्च हुआ गया, तो ये आपका अब्दुल कलाम द्वीप जो उड़ीसा में स्थित है वहीं से किया गया। तीसरा, दूसरा क्वेश्चन, इसकी, इसको निर्माण किसके द्वारा किया गया इसका, तो इसका निर्माण सर किया गया डीआरडीओ। ठीक बात है ना, यानी रक्षा अनुसंधान विकास संगठन के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। अगले पे आते हैं यहाँ, और इसमें बहुत ज़्यादा रटने की आवश्यकता नहीं, ये याद ध्यान करे रहिएगा हल्का सा, साढ़े तीन सौ पाँच सौ किलोमीटर मारक क्षमता इसकी है। यहाँ अगले बात है, अगला लिखा है स्वदेशी वायुसेना वायु रक्षा प्रणाली। अब देखिए ये सबसे प्रमुख स्वदेशी वायु रक्षा प्रणाली, वायु रक्षा प्रणाली जैसे एयर डिफेंस सिस्टम जिसको कह रहे थे आप लोग, जैसे एस चार सौ का नाम बदल के सुदर्शन रखा गया जो कि रूस से खरीदा गया, वैसे भारत का एक एयर डिफेंस सिस्टम तैयार हो रहा है जिसका नाम है प्रोजेक्ट कुशा। अब प्रोजेक्ट कुशा एक महत्वपूर्ण योजना है अपनी रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने के लिए, यहाँ एक नाम। दूसरा, वायुसेना को लंबी दूरी की वायु रक्षा प्रणाली प्रदान करता है। इसकी तैनाती 2028-29 यानी लक्ष्य रखा गया प्रोजेक्ट कुशा का, ये 28-29 में, ताकि हम तैनाती कर दें। ठीक बात है ना। कौन तैयार कर रहा है इस योजना को, फिर यही बात जिसका नाम है डीआरडीओ। इक्कीस हजार सात सौ रुपये करोड़ का बजट रखा गया है इसके लिए, किसके लिए, प्रोजेक्ट कुशा के लिए। ये भी ध्यान करे रहिएगा, पूछा जा सकता है कि बताइए प्रोजेक्ट कुशा के लिए कुल कितने करोड़ की लागत रखी गई है, अनुमानित बजट रखा गया है, तो ये सर इक्कीस हजार सात सौ करोड़ रुपए का रखा गया। ठीक बात है ना। नीचे आते हैं अगर इसके विषय में, तो नीचे लिखा हुआ है सर प्रोजेक्ट कुशा जो है इजराइल की प्रसिद्ध आयरन डोम प्रणाली के समान संभावित रूप से उससे उन्नत वायु रक्षा प्रणाली होगी। आई बात ध्यान में, यानी आप जानते हैं विश्व में सबसे अच्छा एयर डोम, एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो आपका इजराइल का आयरन डोम है, और कह रहा है लगभग उसी के जैसे बल्कि उससे ज़्यादा अच्छी होने वाली है। तो इससे तीन चार पॉइंट, पहला प्रोजेक्ट कुशा है क्या, तो भारत का स्वदेशी वायु रक्षा प्रणाली है। कब तक इसकी व्यवस्था हो जाएगी, लक्ष्य कब तक रखा गया, तो दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस तक। कितना खर्चा यानी कितना लागत रखा गया है, तो इक्कीस हज़ार सात सौ का अनुमानित करोड़ का अनुमानित लक्ष्य रखा गया है कि खर्च आएगा। किसके द्वारा बनाया जा रहा है तो ये किसके द्वारा? तो ये रक्षा अनुसंधान विकास संगठन जिसका नाम है डीआरडीओ के द्वारा। ठीक बात है ना। अच्छा, पूछ सकता है आयरन डोम कहाँ की ये रक्षा प्रणाली है? तो आप कहिएगा सर इजराइल की। एस चार सौ कहाँ की है? तो रूस की। और एस चार सौ का नाम बदल के भारत ने क्या रखा अपने यहाँ? तो इसका नाम रखा सुदर्शन। अगले पे आते हैं, यहाँ देखिए अगला लिखा है एंटी सबमरीन। अब देखिए ये प्रश्न एंटी सबमरीन लिखा हुआ है, इसका नाम एंटी सबमरीन वारफेयर क्राफ्ट, इसका नाम अमीनी रखा है। अब देखिए ये कहाँ के विषय में है? तो ये कट्टूपल्ली तमिलनाडु में किसके द्वारा? तो भारतीय नौसेना के द्वारा। ठीक बात है ना। सबमरीन वारफेयर क्राफ्ट, इसका नाम है अमीनी का जलावतरण। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए <clears throat> हाल ही में anti submarine warfare craft Amini का जलावतरण कहाँ किया गया? तो आप कहिएगा कट्टूपल्ली तमिलनाडु में। किसके द्वारा? तो भारतीय नौसेना के द्वारा। अब इसके बनाया किसके द्वारा गया है? इस पोत का निर्माण किया गया Garden Reach Ship Builders and Engineers के द्वारा बनाया गया। ठीक बात है ना। इतनी बात आपको याद आई तो मुझे लग रहा है अच्छा लगा। अच्छा, इसका नाम जो रखा गया लिखा है क्योंकि लक्षद्वीप में अमीनी द्वीप रखा गया है, यानी लक्षद्वीप में स्थित जो अमीनी द्वीप है उसी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। ठीक बात है। चलिए, इसका काम क्या होगा? पोत में समुद्री सीमाओं में पानी के भीतर दुश्मनों की पनडुब्बियों का पता लगाने तथा उन्हें निष्क्रिय करने के लिए व्यवस्था बनाई गई। खूब मन लगा के इसे ध्यान में रख लीजिए, एक बार देख रहे हैं दोबारा फिर देखिएगा, तिबारा फिर देखिएगा, ऑटोमेटिक आपको सब कुछ याद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं पूछूँगा भी ना। चलिए आगे आते हैं। बैलिस्टिक मिसाइल है, इस बैलिस्टिक मिसाइल का नाम रखा गया बुलवा। अब ये बुलवा कहाँ की है? तो ये बुलवा रूस की। ठीक बात है ना। रूस की न्यूक्लियर संचालित पनडुब्बी, इसका नाम है इम्पीरेटर अलेक्जेंडर थ्री से श्वेत सागर में क्या किया गया है? बुलवा का सफल परीक्षण किया गया। ठीक बात है ना। एक प्रकार की बैलिस्टिक मिसाइल है। 8000 किलोमीटर की मारक क्षमता इसकी है, छह परमाणु हथियार ले जाने में ये सक्षम है। तो आप एक पहला प्रश्न, प्रश्न और सबसे बेसिक क्वेश्चन कि बुलवा कहाँ की बैलिस्टिक मिसाइल, तो आप जानिएगा रूस की बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नवंबर में परीक्षण किया गया। याद आ जाएगा आपको। चलिए अगले पे आते हैं। अगला प्रश्न लिखा हुआ है जापान की। जापान के नए ज्वालामुखी, देखिए जापान के पास क्या हो रहा है, नए ज्वालामुखी का निर्माण। जापान के ऊपर आफतें आई है, अभी कल आपने देखा जापान में देखा होगा बड़ी तीव्रता भूकंप और सुनामी का घटना का आशंका हो रही है, यानी सुनामी आने की चेतावनी मिली। आप जाने जापान जो है इसके पास नए ज्वालामुखी का जो निर्माण हुआ, देखिए प्रशांत महासागर में ज्वालामुखी का विस्फोट हुआ। अब क्या हो रहा है, जिससे जापान के ओगासावारा द्वीप श्रृंखला बेनिन द्वीप समूह के आसपास नए द्वीप का निर्माण हुआ है। याद करे रहिएगा, ये कहाँ की बात है, जापान की। आई बात है, पूछा जा सकता है हाल ही में किस देश के पास नए ज्वालामुखी द्वीप का निर्माण हुआ है, तो आप कह दीजिएगा सर ये जापान की बात कर रहा है। ठीक बात है ना। अगले प्रश्न पे आते हैं। चलिए, तो इतना प्रश्न हो गया आज वाले इस सेशन के लिए। इसके आगे वाले सेशन में हम लोग क्या करेंगे, सूचकांक का एक वीडियो लेकर आएँगे, जिससे नवंबर माह में जो जारी किए गए महत्वपूर्ण सूचकांक है, उसके बाद आप देखेंगे अगला वीडियो पुरस्कारों के विषय में भी होगा। आपने, मैं फिर कह रहा हूं, अगर आपने पिछले वाले वीडियोस को नहीं देखा तो मैंने वीडियोस मजाक के लिए नहीं बनाया है, काम चलाने के लिए नहीं, ये सब आपके ही रिवीजन के लिए बनाया है।
तो अब तक आपने इन इन वीडियोस को नहीं पढ़ा है पिछले पिछले को भी पढ़िए, बाकी अगले वाले वीडियो को भी मन लगाकर देखिएगा, तब आपका क्या होगा, तब आपका करंट का कोई समस्या आने वाली नहीं है। उसके बाद जब मैं आपको प्रश्नोत्तरी, जब आपसे मैं पूछ लूँगा टेलीग्राम के माध्यम से, अच्छा हाँ, वीडियो के अगर आप telegram channel से जुड़ना चाहते हैं, पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं इसकी, तो telegram channel की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के दिखाई पड़ेगी, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा और telegram channel से जुड़िएगा, वहीं पर इसका पीडीएफ भी मिलेगा, वहीं पर आपको वहीं पर आपको प्रश्नोत्तरी भी कराई जाएगी, यानी आपसे प्रश्नोत्तरी की जाएगी। तो बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ। क्लास कैसी लगी आप खूब भर दीजिएगा कमेंट, बाकी आपने इतना सहयोग किया, हाँ आपका बहुत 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 धन्यवाद, धन्यवाद।